हाँ जी, सभी दोस्तों को गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राम राम, सुस्वागतम। स्वागत है आप सभी का आपके और अपने शानदार और बेहतरीन लर्निंग प्लेटफॉर्म Achievers Academy पर। चलिए, तो Haryana जीके का सिलेबस हम कर रहे थे और इसी सीरीज़ में हम आज क्या करेंगे, इकोनॉमी हम पढ़ रहे थे ना, तो बेटे एक छोटा सा टॉपिक हम बजट वाला पूरा कर लेते हैं, है ना। बजट से क्वेश्चन आ जाता है। दिक्कत ये है आप सभी लोगों के साथ कि हमें आंकड़ों से बहुत समस्या है। तो मैं संपूर्ण बजट को यदि यहाँ पढ़ाता हूँ तो मुझे लगता है कि आप सभी लोगों को समस्या होगी, वो सारे आंकड़े याद नहीं रहेंगे। पर जितना मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण है इस सेक्शन से, यदि एग्जाम में क्वेश्चन आया तो इसी सेक्शन से कवर हो जाएगा, उतना ही आपको मैं बजट में पढ़ाने वाला हूँ। क्लियर है? चलो, तो Haryana का बजट आज हम पढ़ने जा रहे हैं। क्या है इस वर्ष या क्या रहेगा इस वर्ष? टॉपिक है हमारा बेटे कौन सा टॉपिक, कौन सा है हमारा टॉपिक है बेटे बजट। बजट, तो ये बजट होता क्या है? पहली तो बात यदि हम बात करें, बजट है क्या, बजट है क्या, किस प्रकार से आप इसको डिफाइन करेंगे, ये पूरी परिभाषा तो मैं यहाँ नहीं लिख रहा। एक शॉर्ट में आपको यदि मैं कहूँ ये बजट है क्या, मैं कहूँगा ये व्यवस्थाबद्ध खर्च की खर्च की योजना इस बजट वर्ड को अच्छे से डिफाइन कर देता है। बेटे spending some spending a certain amount of money over a given period of time, ठीक है, और किस तरीके से हम उसको स्पेंड कर रहे हैं, ये हमारा बजट हो जाता है। देखो आप सभी बजट हर घर में हर व्यक्ति का होता है। मतलब हमारे पास मान लो हमारी एक इनकम है सौ रुपये, तो हम उसे व्यवस्थित तौर पे खर्च करते हैं, हम प्लान करते हैं चीज़ों के लिए कि इतना हमारे बच्चों के एजुकेशन के लिए जाएगा, इतना हम आ, कोई प्लान लेंगे या एफडी करेंगे, इतना आ, सेविंग करूँगा मैं अपने पास रखूँगा, और इस प्रकार इतने पैसे में घर के खर्च चलेंगे। ये सारा हम व्यवस्था बना लेते हैं कि मुझे सौ रुपये में से सत्तर रुपये खर्चने हैं, तीस रुपये अपने भविष्य के लिए बचा के रखने हैं। ये बजट ही तो है, और क्या है। यही यदि व्यापक तौर पे बात कर दी जाए किसी राज्य के लिए या देश के लिए, तो एक सर्टेन अमाउंट रख लिया जाता है, सर्टेन अमाउंट रख लिया जाता है कि हाँ इस वर्ष लगभग इतना हम खर्च करेंगे।
अच्छा, घर में क्या है, घर में चीज़ें सीमित है कि रसोई का खर्च इतना है, टीवी मोबाइल वगैरह का रिचार्ज का इतना है, एजुकेशन का इतना, कुछ चीज़ें फिक्स हैं। पर जब हम बात करते हैं बेटे देश की या राज्य की, तो चीज़ें बहुत व्यापक हो जाती हैं और जैसे ही चीज़ें व्यापक होती हैं तो हमें हमारा बजट भी बहुत व्यापक हो जाता है। बहुत सोच समझ के बजट को डिज़ाइन करा जाता है, कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती है। बजट में क्या-क्या चीज़ें होती हैं ये सभी हम पढ़ेंगे, पर यहाँ आपको एक चीज़ ज़रूर बता दूं बेटे, बजट लगभग हर साल बढ़ता है, ठीक है। हालांकि इसके साथ साथ आपको उधार भी बढ़ती हुई नजर आएगी और, अ, घाटा जिसे हम कहते हैं, घाटा भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। पर फिर भी हमारे राज्य में तरक्की हो रही है, हमारे देश में तरक्की हो रही है, वो एक अच्छे बजट का पैमाना माना जाता है। क्लियर है? तो पहले, सबसे पहले तो मैं बात करूं बजट की, तो आप सभी से मैं पूछना चाहूंगा बेटे कि भारतीय बजट का संस्थापक किसे कहा जाता है? भारतीय बजट का संस्थापक, भारतीय बजट का संस्थापक किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? शाबाश, सभी बताएंगे। भारतीय बजट का संस्थापक किसे कहा जाता है? देखो, पहली बार लॉर्ड कैनिंग जो हमारे वायसराय थे, उनके दरबार में जेम्स विल्सन ने बजट पेश करा। कब करा? 18 फरवरी 1860 को। इसलिए भारतीय बजट का संस्थापक भी नहीं कहा जाता किसे? जेम्स विल्सन को। जेम्स विल्सन को भारतीय बजट का संस्थापक कहा जाता है। बेटे फर्स्ट जो बजट है ना, फर्स्ट बजट, पहला बजट भारत का, वो जेम्स विल्सन ने ही प्रस्तुत करा था। कि कौन था वायसराय उस समय? लॉर्ड कैनिंग थे। और पहला बजट जब उन्होंने पेश करा तो ये तारीख क्या थी बेटे? 18 फरवरी 1860, है ना। चलो, बहुत खूब, बेहतरीन, शानदार। अब इसके बाद क्या हमें भारत के बारे में पढ़ना है? नहीं सर, हमें तो Haryana के बारे में पढ़ना है। बड़ा ही बोरिंग सा टॉपिक हमें लगता है बजट, वो हमें पढ़ना है। लेकिन बेटे सवाल तो किसी भी टॉपिक से आ सकता है। तो जैसे ही हम रुख करें Haryana की तरफ, तो Haryana का पहला बजट आप सभी को पता है 1 नवंबर 1966 को हमारा प्यारा सा प्रदेश बनता है Haryana, और उस समय इलेक्शन नहीं हुए थे, है ना। पंडित भगवत दयाल शर्मा जी को ही मुख्यमंत्री नियुक्त कर दिया गया था। 1967 में पहली बार इलेक्शन होते हैं Haryana के अंदर, और 1967 में पहली बार इलेक्शन होते हैं तो बेटे बात बजट की की जाए तो Haryana में पहली बार बजट भी 1967 में पेश करा जाएगा। Haryana में पहली बार कब बजट पेश किया गया? Haryana में पहली बार बजट, Haryana में पहली बार बजट कब पेश करा गया? Haryana में जो पहली बार बजट पेश करा गया है बेटे, आप सभी को ये भली भांति पता होना चाहिए, वर्ष 1967 में, और किसके द्वारा, किसके द्वारा? देखो पहली बार पूछ लिया जाए, बजट जो है ना वित्त मंत्री के द्वारा, फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा पेश किया जाता है। ये मंत्रालय जिसके पास होता है वही बजट पेश करते हैं। तो पहली बार देखो, पहली जो वित्त मंत्री थी ओम प्रभा जैन जी, कहाँ से? कैथल से। एक बार नहीं चार चार बार वो चुनाव जीती थी। तो बेटे ओम प्रभा जैन जी ने Haryana में पहली बार बजट पेश करने का काम करा था, है ना, पहली बार बजट पेश करने का काम करा था। ये आपसे ये पूछ लिया जाए पहली बार किस महिला ने बजट पेश करा, तो भी आप क्या नाम लोगे बेटे? ओम प्रभा जैन ही वो नाम है जिन्होंने पहली बार विधानसभा में क्या करा था, Haryana विधानसभा में बजट पेश करा था। ओके है, आसान है। बहुत सी, बहुत थोड़ी सी भूमिका हम बजट के बारे में पढ़ रहे हैं। डायरेक्टली आपको बजट पे ले आऊंगा कि क्या-क्या चीजें हैं इस बार और किस प्रकार से आवंटित किया गया है, बांटा गया है इसको। ओके है, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? चलो अब और कुछ विशेष हमें पढ़ना है या हर बार का पढ़ना है? नहीं, फर्स्ट टाइम का पढ़ लिया, मोर देन इनफ है बेटे। पहली बार का पढ़ा हुआ मोर देन इनफ है। एक विशेष बात देखो, अ, वर्ष 2020 में ऐसा हुआ था, पहली बार ऐसा हुआ था जब भारत, अ, सॉरी Haryana के मुख्यमंत्री जो है ना, उन्होंने वित्त मंत्रालय अपने पास ही रख लिया था, है ना, 19 वाले इलेक्शन के बाद। और वित्त मंत्रालय अपने पास रख लिया तो वित्त मंत्री या वित्त मंत्रालय जिसके पास होगा वही तो बजट पेश करेंगे, है ना। तो आपसे यदि पूछा जाए Haryana के इतिहास में ऐसा कब हुआ, Haryana के इतिहास में ऐसा कब हुआ जब मुख्यमंत्री ने ही पहली बार ऐसा कब हुआ, क्योंकि उसके बाद 21 में भी 22 में भी भाई वही तो थे, पहली बार पूछेगा तो Haryana के इतिहास में ऐसा कब हुआ पहली बार जब मुख्यमंत्री ने ही बजट स्वयं पेश करा हो। और वो करा किसने है बेटे, हम सभी को पता है, मनोहर लाल खट्टर जी ने, है ना। तो यही हम लिख लेंगे, बल्कि इसको स्टार करके लिख लेंगे, वर्ष 2020 में वर्ष 2020 में Haryana के मुख्यमंत्री, बेटे यहाँ लिखवा नहीं रहा हूँ, वर्बली बता रहा हूँ, Haryana के मुख्यमंत्री, Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी, मनोहर लाल खट्टर जी ने ही विधानसभा में क्या करा था, विधानसभा में बजट पेश करा। ये विशिष्ट बात Haryana के बजट के बारे में आप सभी को याद रखनी है। ओके है यहाँ तक? चलो, मैंने आप सभी को बताया, देखो हर बार आपको बजट बढ़ता हुआ नजर आएगा, है ना। हमेशा हम एक कदम आगे आगे रखने की सोचते हैं, एक कदम आगे रखने की सोचते हैं तो मतलब उससे क्या होता है भाई, देखो आज हमारे पास घर है, एक मंजिल का है, कोशिश रहेगी कि अगले वर्ष तक हम कुछ भी करके उसे दूसरी मंजिल का बना लें। हमारे पे कितना <laughs> कर्जा होता जा रहा है वो किसी को क्या पता है, उसे कौन देखता है, सिर्फ इतना देखते हैं कि हाँ ये व्यक्ति कितनी तरक्की कर रहा है, यही तो होता है, बाकी तो छुपे हुए ढोल होते हैं। तो यहाँ राज्य या देश में तो बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा है। मैं आपको बताना सिर्फ इतना चाहता हूं कि उन्नीस सौ सतासठ में, 1967 में अगर मैं बात करूं, 1967 में यानी पहली बार जब बजट पेश हुआ, ठीक है, ब्रैकेट में लिख देता हूं, इस बजट के बाद अगर मैं बात करूं तो Haryana पे, Haryana पे या राज्य पर कर्ज कितना था बेटे, आप सभी को मैं बता दूं, मात्र, ये मात्र शायद लिखने की जरूरत नहीं है, 2.35 करोड़ रुपए था बेटे। कितना था? 2.35 करोड़ रुपए था। लेकिन 2024 में अगर मैं बोलूं, 2024 में Haryana पे कितना कर्ज हो चुका है, 2024 में Haryana पे कितना कर्ज हो चुका है, तो बेटे तीन दशमलव एक सात यानी तीन पॉइंट सत्रह लाख करोड़ कहूंगा मैं, तीन पॉइंट सत्रह लाख करोड़ रुपए, बहुत बड़ा अमाउंट है, बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक है। डेफिनेटली महंगाई काफ़ी बढ़ चुकी है, तब स्तर अलग थे, तब अब अलग है, लेकिन इस बात से कतई डिनाई नहीं किया जाता कि हर बजट में हमें घाटा झेलना पड़ता है, है ना। आपको अलग से घाटा नज़र आएगा कि भाई इस बार कितना घाटा है, अगली बार कितना घाटा होगा अनुमानित।
पिछली बार कितना घाटा रहा है, पिछली बार की तुलना में अभी कितना है। चलो मैं ज़्यादा परेशान आपको नहीं करूंगा। इससे आगे बहुत बेसिक हमने बजट के बारे में बात पढ़ी है, इससे आगे सिर्फ हम बजट के बारे में पढ़ेंगे। फटाफट से इसको नोट कर लीजिएगा, जल्दी से इसको नोट कर लीजिएगा, और आज हमारा जो है Haryana की इकोनॉमी ख़त्म हो जाएगी, है ना। जल्दी से इसको नोट करिएगा और कंफर्मेशन दीजिएगा ताकि आगे चले। जी नोट करके कंफर्मेशन दो। बजट ही स्टार्ट कर रहा हूँ, बहुत परेशान नहीं करता हूँ, आप सभी को पता है। आपको लिमिटेड डाटा कराता हूँ लेकिन फैक्चुअल और अपडेटेड कराता हूँ, ठीक है। एग्जाम में लगभग उम्मीद ऐसी रहती है कि उससे बाहर चीज़ें ना जाएं, उम्मीद रहती है। एग्जैक्ट तो धरती पे शायद ही कोई कह पाए। हाँ, उम्मीद कहती है कि उससे बाहर चीज़ें नहीं जाएंगी, चीज़ों को ज़्यादा फैलाएंगे नहीं। कर लिया नोट? चलो चलेगा, चलते हैं अगली स्लाइड पे। ये थोड़ी सी मेहनत आप लोगों के लिए कर रही है, ठीक है। ये जो मेहनत करी है क्यों करी है, वो एक ग्राफ वाली पिक्चर थी, वो प्रॉपरली मतलब ब्लर हो रही थी, पता नहीं शायद कैमरे में सही भी दिख जाती, फिर मुझे लगा थोड़ी मेहनत मैं ही कर देता हूँ। बट इससे भी पहले भाई वर्ष 2000 बहुत इंपॉर्टेंट और बेसिक बातें इस बजट के बारे में आपको पता होनी चाहिए। वर्ष 2024-25 के लिए Haryana का बजट कितना है बेटे? वर्ष 2024-25 के लिए Haryana का कितना है यदि ये आपसे पूछ लिया जाए तो आप कहोगे एक नवासी आठ सौ बहत्तर, है ना, लगभग ग्यारह परसेंट की जो है बेटे क्या हुई है, वृद्धि हुई है। माफी चाहूंगा, बहत्तर नहीं छिहत्तर, एग्जैक्ट बोलो तो एक नवासी आठ सौ छिहत्तर पॉइंट इकसठ भी है ना, एक नवासी आठ सौ छिहत्तर पॉइंट इकसठ करोड़ रुपए आप किसे कहोगे। ये हमारा बजट है इस वर्ष के लिए। एक सत्तर चार सौ नब्बे पिछले वर्ष था दो हज़ार तेईस चौबीस में। आपसे अगर पूछा जाए इस बार बजट में कितनी वृद्धि है, कितनी वृद्धि है, कितनी बढ़ोतरी हुई है, तो मैं कहूंगा बेटे ग्यारह दशमलव सैंतीस प्रतिशत क्या हुई है, वृद्धि हुई है। ऐसा क्यों है? पिछले वर्ष जो ये बजट था ना बेटे तेईस चौबीस में, मेरे ख्याल से यहां तक नजर आ रहा होगा, है ना, तेईस चौबीस में ये जो बजट था ये कितना था, एक सत्तर चार सौ नब्बे करोड़। तो लगभग ग्यारह पॉइंट सैंतीस प्रतिशत की क्या हुई है बेटे, वृद्धि हुई है। ठीक है, अब बात हम बजट की कर रहे हैं। अच्छा, घाटा पिछली बार कितना था? पिछली बार घाटा, पिछली बार घाटा कितना था बेटे आपसे पूछा जाए, पिछली बार जो घाटा था वो था आपका दो दशमलव अस्सी प्रतिशत। ठीक है, इस बार कितना अनुमानित है? इस बार अनुमानित घाटा, ये घाटे की ही बात हो रही है बेटे, ठीक है, याद रखना दो दशमलव सात सात परसेंट। तो प्रदेश सरकार का कहना है कि अनुमान है कि इस बार घाटा कम हो जाएगा, पर बेटे कितना कम होगा ये भी आप सभी देख पा रहे हो, और घाटा घाटा ही होता है, है ना। आप कभी नहीं चाहेंगे कि पिछली बार मुझे नुकसान हुआ तो इस बार भी नुकसान हो। एनीवेज, ये तो हर साल घाटा तो आता है, ठीक है, क्यों आता है? बजट है भाई, हमारे पास कभी चीज़ों के लिए पैसे नहीं होते तो हम अपनी चीज़ों को रोकते नहीं हैं, जीवन यापन चलता रहता है, लेकिन अरेंज कर लेते हैं। अब देखो दो चीज़ें हैं, बजट कैसे है कि बजट क्या है, बजट है बेटे एक जगह से पैसा आना, ठीक है, और हमने कितना पैसा अरेंज कर लिया वो पैसा जो है वो ये है, ठीक है, एक लाख नवासी हजार आठ सौ छिहत्तर दशमलव इकसठ करोड़ रुपए हमने अरेंज कर लिया। अब हमें इसे अपने घर में कहाँ कहाँ खर्च करना है, अपने घर की चीजों पे कहाँ कहाँ हमें आवश्यकता है, ये हमारा खर्च हो जाता है, एक्सपेंडिचर होता है। लेकिन उससे पहले हमें यह पता होता है बेटे कि पता होना चाहिए कि आया कहाँ से है या आएगा कहाँ से। क्लियर? तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, ये चार अलग अलग जगह है जहाँ से लगभग ये जो है बजट आपका आएगा, ठीक है। अब चौवालीस और चार अड़तालीस और एक उनचास मान लो, पचास मान लो इसको, और पैंतीस और बारह सैंतालीस और अड़तालीस, हाँ लगभग ठीक है, ओके है। तो ये चार जगह हैं मुख्यतः जहाँ से आपका पैसा जो है वो आया है, ठीक है। ये चार जगह बनती है जहाँ से आपका पैसा आया है, और कहाँ से कितना आया है ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले आपको दिखता है उधार, उधार दिख रहा है, उधार लेते हैं हर बार, है ना, सेंटर से लेते हैं या नाबार्ड से लेते हैं या कहाँ से लेते हैं, ये थोड़ा सा डिटेल में अभी लिख दूँगा। बहुत बड़ा जो हिस्सा आता है हमारे रेवेन्यू का, ये क्या है, ये बेटे हमारा रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन है कि हमारा पैसा आ कहाँ से रहा है, और बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो कहाँ से आता है, कर से आता है, है ना, यानी टैक्सेस से आता है। चौवालीस पॉइंट चौसठ प्रतिशत हिस्सा हमारा कहाँ से आ रहा है, टैक्सेस से आ रहा है। अच्छा, ये देख रहे हो आप डेवोल्यूशन फ्रॉम सेंटर, ये समझ में आ रहा है कुछ, डेवोल्यूशन फ्रॉम सेंटर? हम्म, देखो ये होता है, देखो सेंटर से हमेशा ही स्टेट मदद लेती है। सेंटर गवर्नमेंट हमेशा ना एक तो ग्रांट देती रहती है सभी राज्यों को, है ना, विभिन्न चीजों के लिए, मुख्यतः कह लो आप तरक्की के लिए, डेवलपमेंट के लिए ग्रांट मिलता है अलग-अलग चीजों के लिए। दूसरा भाई देखो, जो सेंटर में टैक्स इकट्ठा हुआ है, सेंटर है क्या, बंच ऑफ स्टेट्स ही तो है, तो उसका कुछ हिस्सा मतलब अलग-अलग स्टेट में उतना उतना हिस्सा जाता रहेगा, है ना। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, सात पॉइंट जीरो चार परसेंट तो स्टेट के टैक्सेस से हमारे पास आएगा, स्टेट के टैक्स में जो हमारा हिस्सा होगा, मतलब सॉरी सेंटर के टैक्स में, माफी चाहूँगा, सेंटर के टैक्सेस से जो हमारा हिस्सा आएगा वो सात पॉइंट चार परसेंट होगा। इसके अलावा पांच पॉइंट दो परसेंट क्या होगा बेटे, हमारी स्टेट ग्रांट होगी हमें, पांच पॉइंट जीरो दो आपका होगी, है ना, तभी तो सात और पांच बारह और पॉइंट जीरो छह पूरा होता है। ये तो कहानी यही खत्म, ओके है। मैं यहीं पे कहो तो लिख देता हूं, यहां देखो, इसको मैं लिख रहा हूं इस कलर से, ओके शायद, हाँ। शेयर फ्रॉम, शॉर्ट में लिख रहा हूं बेटे, शेयर, चलो लिख देता हूं पूरा, share from central tax, share from central tax कितना है, सात पॉइंट जीरो चार परसेंट, ओके है।
और इसके अलावा बेटे मैं कहूँगा, एक तो ये पॉइंट है, दूसरा मैं कहूँगा बेटे क्या है, स्टेट ग्रांट। क्या है स्टेट ग्रांट, ये कितना है स्टेट ग्रांट जो Haryana को मिला है वो कितना है बेटे, पाँच पॉइंट जीरो दो प्रतिशत। ये आपका पैसा कहाँ से आया है, सेंटर से। इस कुल पैसे का बारह पॉइंट जीरो छह परसेंट हमारे पास सेंटर से आया है, ठीक है। एक मिनट रुकेंगे, एक मिनट रुकेंगे बेटे। बहुत उमस का मौसम है बेटे, पता है गर्मी में इजीली पढ़ाया जाता है, पर जब उमस होती है ना, इनकेस थोड़ी देर भी लाइट चली जाए फिर ऐसे काम नहीं करता, और ये बहुत इरिटेट करने वाला आपका कह सकते हो मौसम होता है। चलो अब सबसे बड़े हिस्से की मैं बात कर रहा हूं। देखो स्टेट ओन टैक्स, यानी स्टेट को टैक्स से, कर से जो पैसा आ रहा है। सबसे पहले मैं कहूंगा बेटे स्टेट जीएसटी यानी एसजीएसटी, स्टेट जीएसटी से पैसा हमें बहुत बड़ी मात्रा में मिल रहा है, यानी उन्नीस दशमलव अस्सी परसेंट। इसका बीस परसेंट, चौवालीस का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, लगभग नौ परसेंट आ जाएगा इस टोटल का। इस टोटल का नौ परसेंट आप कह सकते हो लगभग लगभग कितना ही, एक लाख नब्बे है ना, तो मान लो आप कह सकते हो लगभग आप कह सकते हो कि अठारह हजार करोड़ रुपए, बहुत बड़ा अमाउंट होता है। S G S G S T से आपको मिल जाएगा। इसके अलावा हम बात करें बेटे वैट, आपको पता होगा वैट क्या होता है। वैट क्या होता है, वैट होता है sir value added tax. VAT क्या होता है sir, value added tax, VAT. तो वैट से हमारे पास कितना पैसा आ जाएगा, इसका, इस टोटल पैसे, इस टोटल का कह रहा हूं मैं, ये, ये मैंने चौवालीस का बीस परसेंट काउंट करके इसका कितना था वो बताया था, छोड़ दो। मतलब टोटल स्टेट ओन्ड जो टैक्स है, कुल टैक्स से जो पैसा आएगा उसका लगभग बीस परसेंट स्टेट जीएसटी से आ रहा है। छह पॉइंट सतानवे परसेंट किससे आ रहा है बेटे, वैट से आ रहा है।
ठीक है। फिर बहुत बड़ी चीज आप सभी को पता है, excise, state excise, state excise, यहां से 6.68% पैसा आ रहा है इस टोटल का। एक मिनट माफी चाहूंगा, जहां तक मुझे पता, हाँ ठीक है भाई, ये 44% का ही डिस्ट्रीब्यूशन है। ये जो है ना, ये इसी का है, मतलब स्टेट जीएसटी बीस उन्नीस पॉइंट अस्सी परसेंट इसका ही है। माफी चाहूंगा, ये 100% नहीं लेके 44 को ही डिफाइन करा गया है, 44 को ही डिफाइन करा गया है, इस 44 में से ये डिस्ट्रीब्यूशन है। चलो एनीवेज, नेक्स्ट आपका, अ, स्टैम्प एंड रजिस्ट्रेशन है ना, स्टैम्प वगैरह से, स्टैम्प एंड रजिस्ट्रेशन से कितना पैसा हमारे पास आया है बेटे। रजिस्ट्री होती है, कोई भी प्रॉपर्टी आप लेते हो, ठीक है, आप सभी को पता है कि ये तहसील बनी हुई है, ये इतना बड़ा सिस्टम ऐसे ही नहीं चल रहा है, ये स्टेट को ना बहुत तगड़ा कर इकट्ठा करके देता है, ठीक है, रेवेन्यू देता है, इसलिए ये एग्जिस्टेंस में है, ठीक है। और यहाँ से 7.97% किसका, इसका ही, इसका लगभग 8% पैसा तो हमारा यहीं से आ जाएगा। चलो इसके बाद, अ, जब आप गाड़ी खरीदते हो, मैं कहूंगा taxes on vehicle, taxes on vehicle, ठीक है। आरसी आपकी, आपको पता है, मान लो आप, हम्म, साढ़े छह लाख रुपए की गाड़ी खरीद रहे हो, लगभग लाख रुपए की आपकी आरसी एक्स्ट्रा, अ, चार्ज होगा, है ना। वो साढ़े छह की गाड़ी आपको साढ़े सात लाख रुपए की पड़ रही है, तो आरसी से भी कितना भारी रेवेन्यू आ रहा है, है ना। व्हीकल, टैक्सेस ऑन व्हीकल से आपको two point, अ, thirty five percent revenue आ रहा है, और अदर्स कुछ अन्य कर रह गए हैं जो अदर टैक्सेस, वहां से आपको 0.37% पैसा आ रहा है, ठीक है। आपको इनमें से ना मोटी-मोटी कहानी याद रखनी है। मैं स्लाइड जैसे ही आ-, आगे चलूँगा उस समय अंत में आपको बता दूंगा, क्लास के एंड में भी आपको समझा दूंगा। थोड़ी सी बोरिंग क्लास है क्योंकि आंकड़े ही आंकड़े हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्लास है बेटे। कोई डायरेक्ट आंकड़ा भाई इस बजट में आपका कितना प्रतिशत शिक्षा के क्षेत्र में, बजट में ही एक्सीलेंस सेंटर आपके डाल दिए गए हैं कि हाँ, इस बार हम 3 एक्सीलेंस सेंटर खोलेंगे अलग-अलग चीज़ों के लिए, कहाँ कहाँ पे खोलेंगे ये भी अभी लिखेंगे, है ना। बजट में ही ये भी लिख दिया गया है कि खेल में हम स्पेशल 2 खेलों के लिए, अ, अच्छा सेंटर बनाएंगे और 2 जिलों में बनाएंगे। तो ऑब्वियसली ये बहुत शानदार सवाल बनते हैं बेटे, है ना। ये आने वाले समय में भाई कुश्ती और बॉक्सिंग के लिए कहाँ पे, किन 2 राज-, जिलों में आपका एक्सीलेंट, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप होने वाला है, है ना, 400 खेल नर्सरियां, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो पर्टिकुलर पॉइंट आपको दिए गए ना, ये इंपॉर्टेंट है, ये सारे याद रहने चाहिए बेटे। आपसे पूछ सकता है कि इस बजट में कितनी खेल नर्सरियां इस बार चलाने का लक्ष्य रखा गया है। ये सारी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद होने चाहिए। एनीवेज, अच्छा ये सतानवे परसेंट हुआ था ना बेटे, इसमें एक छोटा सा और आप सभी के सामने ही बना दूं। ये, ये देखो यहाँ से ना ऐसे कर दिया मैंने ये, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये देखो यहाँ लिख रहा हूँ बेटे, अदर रिसिप्ट्स, सतानवे परसेंट को पूरा भी तो करना है। अदर रिसिप्ट्स यानी कुछ अन्य जगह से जो पैसा आएगा, जो कि बहुत मोटा देखो आपका मेंशन कर दिया है, 2.95% है। अदर रिसिप्ट्स जो है वो कितनी है, 2.95% है। क्या रह गया, बोरोइंग रह गया, उधार रह गया और नॉन टैक्स रेवेन्यू रह गया, ठीक है। यानी टैक्स से रेवेन्यू हो रहा है हमारा, साथ ही साथ नॉन टैक्स से भी तो हो रहा है। हम्म, अब नॉन टैक्स की मैं बात करूं, देखो ये अलग कलर से लिखा है, ये अलग कलर से, ये अलग कलर से, कंफ्यूज नहीं होना है। ट्रांसपोर्ट से, ट्रांसपोर्ट से जैसे एग्जांपल आप दो सर, मैं कहता हूं बसेज में आप आते जाते हो, ठीक है, ट्रांसपोर्ट, पब्लिक ट्रांसपोर्ट चल रहा है स्टेट का, तो वहाँ टिकट लेते हो, वहाँ से रेवेन्यू जनरेट होता है, बस का खर्चा, तेल का खर्चा निकाल के कुछ पैसा तो सरकार के पास बचता होगा। यानी ट्रांसपोर्ट से 0.79% रेवेन्यू हमें प्राप्त होगा बेटे, है ना। इसके अलावा जैसे हुडा है, आ, वो अलग-अलग जगह सेक्टर काटती है, सेक्टर काटती है तो ऑब्वियसली वो बहुत कम रेट की ज़मीन बहुत महंगी हो गई, है ना। धीरे धीरे और ज़्यादा महंगी होती है, पर स्टार्टिंग रेट तो गवर्नमेंट को जाता है। तो मैं यहाँ पे नाम दे रहा हूँ बेटे, देखिए ध्यान से, अर्बन डेवलपमेंट, अर्बन डेवलपमेंट से हमें कहा गया है कि 0.95% रेवेन्यू होगा। अर्बन डेवलपमेंट से आपसे पूछा जाए तो बेटे कितना, ये यहाँ पे विजिबल नहीं है शायद, है ना, अरे कोई नहीं, जुगाड़ करता हूँ इसका भी, एक मिनट दो बस।
ये देखो, ये यहाँ लिख रहा हूँ बेटे, अदर रिसिप्ट्स, अदर रिसिप्ट्स जो हैं वहाँ से आपका 2.95% था, है ना। अब उसका स्टेट ट्रांसपोर्ट जो है, ट्रांसपोर्ट से कितना आ रहा था, यहाँ से लिखना शुरू कर देते हैं। ट्रांसपोर्ट 0.79% आपका कहा जाए अर्बन डेवलपमेंट, ठीक है, वहाँ से 0.95%। अच्छा, एक बात आपको सभी को ज़रूर कहूँगा, देखो आप क्लास ले रहे हो, आ, बड़ी आसानी से इस बजट की पीडीएफ प्रोवाइड कर देता, देखो ये ऐसे है, ये ऐसे, ये ऐसे है, तो बेटे वो उतना ही महत्व का रहता कि वो बंद हो जाता। अब आपको क्या पता, मुझे कुछ नहीं पता बेटे, पेपर मैं भी दूँगा छप्पन सत्तावन के, लेकिन क्या करूँगा, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्या करना है मुझे, यहाँ पे एक बार मैंने लिखी है ना सारी चीजें तो मेरे हाथ से निकल गई है, पेपर में क्वेश्चन आ गया तो मैं अपने लिए श्योर हूँ कि मैं मार्क कर दूँगा। अगर साथ ही ऐसा कुछ ग्राफ बना के या इन चीजों को एक बार आप लिख लोगे कि ये लिख लिया, साथ में इसको एक्सप्लेन कर दिया, तो मेरा मानना है एक बार दो बार लिख लो तो बेहतरीन है, एक बार भी लिखोगे तो आप इस चीज को नहीं भूलोगे बेटे, इसलिए अपने हाथ से लिखना बहुत जरूरी होता है। हम्म? अब इसके बाद मैं कह रहा हूँ माइंस एंड जियोलॉजी, खनन विभाग, माइंस एंड जियोलॉजी, वहाँ से हमें 0.50%। अच्छा, profit and dividends, profit interest and dividend, यहाँ से हमें 1.05% मिलेगा, है ना। विभिन्न चीज़ों में शेयर डाल लिए जाते हैं, है ना, तो यहाँ से हमें कितना मिलेगा बेटे, 1.05%, सॉरी 1.09% हमें मिलेगा, 1.09% हमें मिलेगा। इसके अलावा एजुकेशन सेक्टर से हमारा रेवेन्यू कितना, एजुकेशन सेक्टर पे पैसा बहुत ज़्यादा लगाते हैं लेकिन उसका आ, पैसे के तौर पे रेवेन्यू हमें कम दिखता है, लेकिन बेटे उसका जो रेवेन्यू है ना वो हमारा जो स्टेट में विभिन्न लोग कार्य कर, कार्यरत हैं, अपने पैरों पे खड़े हैं, वो एजुकेशन की देन है, उसको वहाँ से हम कभी कंपेयर नहीं करेंगे, है ना। तो एजुकेशन की यदि मैं बात करूँ, लिखने के लिए स्थान फिर कम रह गया है, चलो इसको एडजस्ट करते हैं, एक मिनट रुको।
एजुकेशन से हमें 0.37% मिला और अदर्स, इसके अलावा भी बाकी चीज़ों से अगर बात की जाए 1.38% हमारा अदर्स, ठीक है। ये जो है ना बेटे, ये लिख लेना अदर रिसिप्ट्स 2.95, अदर रिसिप्ट्स 2.95 आप अपने हाथ से लिख लेना, ठीक है। यहाँ स्पेस नहीं था इसलिए मैंने, इसलिए मैंने 1.18% ओके है। तो ये हमारा पैसा है, कहाँ से पैसा आया है, ये क्या चीज़ है बेटे, हमारा पैसा कहाँ से आया है, है ना। लेकिन पैसा लग कहाँ रहा है, बात ये है, पैसा लग कहाँ रहा है। अच्छा सर उधार वाला रह गया, अच्छी बात है बेटे, उधार वाला रह गया तो उधार, <laughs> उधार वाले को तो लिखना बहुत जरूरी हो गया है ना। उधार वाले को भी लिखो, मैं श्योर नहीं हूँ किस कलर से साफ दिखेगा, ब्लैक से ही लिख रहा हूँ इसको, बोरोइंग्स को ब्लैक से लिख रहा हूँ बेटे, ठीक है। ऐसे लाइन खींच लिया है। देखिएगा बोरोइंग्स की मैं बात करूं तो सबसे पहले तो स्टेट डेवलपमेंट लोन मिलेगा। स्टेट डेवलपमेंट लोन कितना, इसका दुख नहीं है अगर ये पूर्णतः डेवलपमेंट में लग जाए <laughs> ऐसा होता नहीं है, हमें जितना पता है। 26.14%। इसके अलावा फूड प्रोक्योरमेंट, खाद्यान्नों के लिए भी हमें उधार लेना पड़ेगा बेटे, जी बिल्कुल। जबकि देखो Haryana राज्य खाद्यान्न पूरे विश्व को प्रोवाइड करता है, लेकिन हमारा बजट कहता है, सॉरी, अ, 7.39, हमारा बजट कहता है कि इसके लिए भी आप उधार ले रहे हो, ठीक है। पहला लोन किस चीज़ के लिए था? स्टेट डेवलपमेंट, उधार जो लिए हैं बेटे वो हम डिफाइन कर रहे हैं। पहले स्टेट डेवलपमेंट के लिए कितना, 26.14%। उसके बाद खाद्यान्नों के लिए उधार लिया है, खाद्यान्नों के लिए उधार लिया है बेटे, कितना लिया है, 7.39, सात दशमलव तीन नौ। फिर इसके बाद NABARD and N C R P B, NABARD and space कम है इसलिए ऐसे लिख रहा हूं बेटे।
स्पेस कम है इसलिए ऐसे लिख रहा हूं, एक पॉइंट अठारह परसेंट। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से हमने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो लोन हमें मिले हैं वेरियस, उसका कितना पैसा मिला है, जीरो पॉइंट अट्ठावन परसेंट। और अदर्स यानी कुछ अन्य जो उधार हैं वो जीरो पॉइंट अठारह परसेंट है। इस प्रकार से ये सारा एक लाख नवासी हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपया है जो कि हमने क्या करा है बेटे, लिया है। ये हमने लिया है, मतलब ये हमारा बजट बना है, लिया नहीं है, ये हमारा बजट जो है बना है। उसमें उधार भी है, उसमें रेवेन्यूज भी हैं, अलग-अलग तरीके से हमारे पास पैसा होगा। अब बात यह है कि इसको कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा। मुद्दा ये है कि इसको कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट करा जाएगा। थोड़ा सा डीप जा रही हैं चीज़ें, मुझे पता है, पर बेटे इतना तो बनता है। मैं ये नहीं चाहता कि कल को आप ये, आप लोग ये कहो कि पेपर में क्वेश्चन आया है और आपकी क्लास से बाहर था वो, ठीक है। आप बजट की बुकलेट खोल के देखना और इस क्लास को कंपेयर करना, तो कुछ चीज़ें तो ऐड करी हैं और बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी हैं, जितना लग रहा था कि नहीं पूछा जाएगा। सिर्फ मुख्य बिंदु ही आप सभी को करा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही आप सभी को करा रहा हूँ। अब बात है कि कैसे जाएगा, जाना कैसे है, ठीक है। जाने में जितना डेवलपमेंट पे जाता है उसमें तो कोई दुख नहीं, मुद्दा क्या है, पैसा जाएगा कहाँ या बजट लगेगा कहाँ, इन्वेस्टमेंट, रेवेन्यू हमने देख लिया, इन्वेस्टमेंट कहाँ होगी, मुद्दा ये है। तो सबसे पहले बेटे याद रखना, सोशल सर्विस पे इन्वेस्टमेंट होगी, सोशल सर्विस पे इन्वेस्टमेंट होगी लगभग इकतीस परसेंट, इकतीस पॉइंट जीरो पांच परसेंट आप कह सकते हो सोशल सर्विस, है ना। दो इसमें बहुत अच्छी चीज है, देखो दो क्या अच्छी चीजें हैं सर। सबसे पहली मैं कहता हूं एजुकेशन। एजुकेशन पे अगर देखो अब आपसे पूछा जाए एजुकेशन पे कितना पैसा इन्वेस्ट होगा, आपसे ये पूछा जाए, इसलिए ये सौ का लिया है, इस इकतीस का नहीं है बेटे, सौ का लिया है। आपसे अगर पूछा जाए तो आपको याद रखना है दस पॉइंट चौरानवे परसेंट कुल बजट का, यानी कुल बजट का लगभग ग्यारह परसेंट। अगर एग्जैक्ट नंबर्स में दे दिया जाए ना तो ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी है। आप एक पॉइंट, सॉरी, एक लाख नवासी हज़ार आठ सौ छिहत्तर का लगभग ग्यारह परसेंट कैलकुलेट करना, अंदाजे सा जो भी होगा वो ऑप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके लिए वैसे अलग-अलग भी है कि खेल के लिए कितना करोड़ है, इसके लिए कितना करोड़ है, कहोगे तो वो भी लिखवा दूंगा, पर मेरा मानना है कि ये परसेंटेज आपका याद रह गया ना तो आप पेपर में देखो ज़्यादा आंकड़े हमें याद रखने ही क्यों, ज़्यादा आंकड़े हमें याद रखने ही क्यों, बात ये है। इक्कीस हजार सात सौ छियासी करोड़ रुपए है, कितना है बेटे, इक्कीस हजार सात सौ छियासी करोड़ रुपए है ये, पर मैं कह रहा हूं उसको मत याद रखो। कुल बजट का दस पॉइंट चौरानवे परसेंट एजुकेशन पे है, बात इतना है, मैंने लगभग ग्यारह परसेंट बोला था, ठीक है। उन्नीस का दस परसेंट, एक सौ नब्बे का दस परसेंट उन्नीस हो गया, और एक परसेंट और जोड़ लो, दो और हो गया, उन्नीस और कितना हो गया, इक्कीस, इक्कीस करोड़ के आसपास एजुकेशन पे। देखो यही चीज मैं आपको कह रहा था, ठीक है। इसके अलावा स्वास्थ्य पे यानी हेल्थ पे कितना पैसा लगाएंगे हम इस बजट में से, हेल्थ पे, हेल्थ पे कितना पैसा लगाएंगे, तो पांच पॉइंट जीरो टू परसेंट, ठीक है, पांच पॉइंट जीरो टू परसेंट ये आपको आठ या नौ हजार करोड़ के आसपास आपको मिलेगा, ठीक है। हेल्थ की अगर मैं बात करूं, मेडिकल, अ, नौ हजार करोड़ के आसपास आपको मिलेगा, ठीक है। एग्जैक्ट देख के बताऊं, एग्जैक्ट देख के बताऊं तो बेटे ये है दस हजार चार सौ अड़तीस, है ना। तो लगभग आपको ऑप्शन में उसके आसपास की संख्या मिल जाएगी। तो परसेंटेज याद रख लोगे तो मोर देन इनफ है, है ना, काफी रहेगा। ये तो इंपॉर्टेंट सेक्टर थे, सेक्टर हैं बहुत सारे, जो इंपॉर्टेंट नहीं होंगे वो आपके स्किप करते चलेंगे। मैं कह रहा हूं social welfare and nutrition, social welfare and nutrition सात पॉइंट पिचानवे percent social welfare and nutrition. देखो माल न्यूट्रिशन, बेरोजगारी के कारण गरीबी जो उत्पन्न होती है, लोग भीख मांग के खाते हैं, काफी लोग ऐसे हैं जो भूखे सो जाते हैं, है ना। गरीब लोगों के लिए और उनके न्यूट्रिशन के लिए सात पॉइंट पिचानवे परसेंट स्वस्थ वो रहेंगे तभी वो ज्यादा से ज्यादा, सॉरी इसको उल्टा कर लो, नौ पांच नहीं पांच नौ, ज्यादा से ज्यादा वो काम कर पाएंगे, ज्यादा से ज्यादा वो अर्न कर पाएंगे। इसलिए न्यूट्रिशन तो देखो बेसिक नीड है, है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें, अ, एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट है, चलो तो आर्थिक में आ जाएगा ना। और क्या रह गया, दस और सात सत्रह, अठारह और पाँच तेईस। इसके अलावा मोटा मोटा आप लगा लो, ठीक है, एक पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग लिख लो, पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग, ये भी पूछ सकता है, मुश्किल है वैसे, ये नहीं पूछेगा बेटे, पहले तीन याद रख लेना, मैं पहले ही कह रहा हूं, ये मुश्किल पूछेगा। पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग आप सभी को पता है, पीडब्ल्यूडी तो पब्लिक वेल दस और पाँच, इसका लिखना बेटे लगभग two point five nine percent और अदर्स कर देना पाँच परसेंट है। तो ये ऑब्वियस ही बात है, ये अदर तो कभी नहीं पूछेगा, पाँच और तीन आठ, हाँ पूरा हो रहा है, तो अदर्स तो ये कभी नहीं पूछेगा, ये हम सभी को पता है, ठीक है। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट आप सभी को मैं बताना चाह रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात, वो पेपर में शायद ना पूछे, मैं कह रहा हूं ऋण भुगतान जो हमने उधार ले रखा है, देखो ये बहुत खतरनाक बात है कि उधार को चुकाने के लिए हम उधार लेते जा रहे हैं, कितने उधार में गड्ढे में डूबते जाएंगे। जीवन में ना दो चीजें याद रखना, उधार आपके जीवन में सबसे बड़ा ट्रैप है, अगर आपके देने की नियत है तो। अगर देने की नियत नहीं है फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई, अगर देने की नियत है तो उधार जीवन में सबसे बड़ा ट्रैप है। जो हम ई एम आईज पालते हैं ना, वो भी सबसे बड़ा ट्रैप है, याद रखना। वो आपको कभी तरक्की नहीं करने देंगी। इससे अच्छा सेविंग से काफ़ी काफ़ी चीज़ें होती हैं, उन पर अगर आप ध्यान दो, उनको ई एम आई मान लो आप। एक समय बाद कंपाउंडिंग बहुत बड़ी चीज़ होती है, एक समय बाद जो ये मार्केट होती है ना, कंपाउंडिंग बहुत तगड़ी पावर बताई गई है। ऐसे ऐसे लोग हैं कि उन्होंने कभी खुद काम नहीं करा, दुनिया को काम पे लगा के रखा, और वो पता नहीं कितने एनजीओज और कितना वेलफेयर चला रहे हैं, सिर्फ उनकी बुद्धि, तीव्र बुद्धि के कारण। तो मैं सिर्फ यही कह रहा हूं, आप पर्सनली अपने जीवन में कभी भी ऋण भुगतान में मत उलझना, जीवन ही उलझ जाएगा बेटे। ऋण भुगतान इतनी आसानी से खत्म नहीं होगा। ऋण भुगतान के लिए कितना टोटल बजट में से इकतीस परसेंट, अरे भाई इकतीस परसेंट मतलब जितना पैसा लिया है ना उसमें से एक तिहाई तो हम उधार चुकाने के लिए दे रहे हैं।
ये आप देखो कितनी खतरनाक कहानी है। इकतीस पॉइंट सत्रह परसेंट है। हम उधार चुकाने के लिए दे रहे हैं, एक तिहाई पैसा हम उधार चुकाने के लिए दे रहे हैं। वास्तव में ये चिंता का विषय है, पर ज्यादा चिंता करेंगे तो राज्य कैसे चलेगा, है ना? चलता रहेगा, ऐसे ही चलेगा भाई, क्या दिक्कत है। इसमें अगर बात करें, इसका जो है अच्छे आराम से स्प्लिट हो जाएगा। प्रिंसिपल यानी मूल जो है उसकी जो किस्त जाएगी या मूल जो हमारा जाएगा सत्रह पॉइंट इक्यानवे परसेंट जाएगा, ठीक है। इसको ना यहां से ऐसे अलग कर देते हैं। और ब्याज, मूल के बाद ब्याज की मैं बात करूं तो तेरह पॉइंट चौबीस परसेंट हमारा क्या जाएगा, लगभग लगभग मोटा मोटा है आपका क्या चला जाएगा बेटे, ब्याज जाएगा, है ना। तो ये बहुत खतरनाक कहानी है। इसके अलावा सामान्य सेवाएं हैं, कुछ कुछ सेवाएं ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं बेटे, इनको मैं ज़रूरी श्रेणी में रखता हूँ, सामान्य सेवाएं हैं। ये भी मैंने रफ तो याद कर रखा है, लेकिन पॉइंट के बाद का लगभग देखना पड़ता है, है ना। क्या क्या है इसमें, पहली तो बात सामान्य सेवाएं क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन, हमारा जो पूरा ये प्रशासन चल रहा है ये तो इंपॉर्टेंट है, देखो एडमिनिस्ट्रेशन है। उसके अलावा पेंशन जो जा रही है, सरकारी नौकरी वालों की पेंशन जा रही है या बुढ़ापा पेंशन जा रही है, दूसरा मुद्दा ये है। और फिर फैक्टर रह गया अदर्स, है ना। तो ये पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन चार परसेंट है तो पेंशन उसकी डबल आठ परसेंट है। परसेंट को काट दो, पॉइंट के बाद भी लिखवा देता हूँ, आठ पॉइंट जीरो आठ परसेंट है। और ये दो पॉइंट समथिंग परसेंट अदर यानी अन्य सामान्य सेवाओं की मैं बात कर रहा हूँ। आठ और चार बारह और दो चौदह, यानी चौदह पॉइंट छियासठ परसेंट, चौदह पॉइंट छियासठ परसेंट, ये है चार पॉइंट उनतालीस परसेंट, दो पॉइंट जीरो पाँच परसेंट है ना। और ये आ गया बेटे आपका सामान्य सेवाएं जो हमारे स्टेट के लिए आवश्यक हैं, चौदह पॉइंट छियासठ परसेंट बेटे इस पे निवेश किया जाएगा, ठीक है। क्या रहेगा, ए इकतीस इकतीस बासठ और पंद्रह मान लो सतहत्तर, है ना।
इसके अलावा आर्थिक सेवाएं बेटे, आर्थिक सेवाएं, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर इसको मानता हूं। देखो मैं सबसे इन दोनों फैक्टर्स को मानता हूं कि ये ज़रूरी हैं, पर बाकी पैसा बेटे आप खुद देखो कि आपका ऋण चुकाने में ही इतना पैसा चल गया तो इंसान क्या करे। तेईस पॉइंट चौदह परसेंट आर्थिक सेवाएं जो है पैसा हमारे ले जाती हैं। आर्थिक सेवाओं की मैं बात करूं उसमें क्या क्या आ जाएगा। सबसे पहले तो एग्रीकल्चर के लिए बेटे सब्सिडी आ जाएगी लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास, ठीक है, कृषि के लिए, जो कि देखो कृषि का बजट जो है इस बार एक छह हजार एक सौ बीस पर करोड़ रुपए रखा गया है। और सब्सिडीज जो दी जाती हैं आपको पता है, जैसे मान लो कहा गया कि एक पर्टिकुलर उद्योग को ग्रो करना है या खेती में ही किसी चीज़ को ग्रो करना है कृषि में ही, तो उसके ऊपर सरकार सब्सिडी देने लग जाती है। जैसे पीछे पॉपुलर के पेड़ थे, उनके ऊपर सरकार से सब्सिडी मिलती है, है ना। सब्सिडी मिलती है तो लोग उन्हें, भाई आप जितना इन्वेस्ट करोगे उसमें काफ़ी हिस्सा सरकार इन्वेस्ट करेगी और प्रॉफिट आप ले जाओगे। तो कितना अच्छा, मतलब देखो उन चीज़ों को आगे ले जाने के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो एग्रीकल्चर सब्सिडी सबसे पहले जो है, एग्रीकल्चर सब्सिडी में बात करूं, एग्रीकल्चर सब्सिडी ये बेटे ग्यारह पॉइंट बावन परसेंट है। ग्यारह पॉइंट बावन परसेंट क्या है आपका? एग्रीकल्चर सब्सिडी है। ग्यारह पॉइंट बावन परसेंट क्या है? एग्रीकल्चर सब्सिडी है। परिवहन पे कितना लगाया है भाई? परिवहन पे, ट्रांसपोर्ट पे भाई सड़कें हो गई, पुल हो गए, चलो इसको मैं बहुत अच्छा पैसा कहूँगा इन्वेस्टमेंट के लिए, चार पॉइंट छियासी परसेंट, ये तो वास्तव में ही हमारे राज्य की काया पलट करेगा, है ना। इसके अलावा तीन पॉइंट तीन पॉइंट छियासी परसेंट जो है हमारे गांव जो हैं भिन्न भिन्न उनकी काया पलट करने में, एक मिनट, ग्रामीण विकास में, ग्रामीण विकास तीन पॉइंट छियासी परसेंट, इसमें ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं। अच्छा इधर ये दो इंपॉर्टेंट है बेटे, ये शायद ना भी पूछे पर मोटा मोटा ये तो याद ही हो जाएगा। यहाँ पहली तीन चीजें इंपॉर्टेंट है, जो चीजें आपसे पूछी जा सकती है, सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें ही आपको करा रहा हूं, उसमें से भी जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो बता भी रहा हूं बेटे, है ना। और इसको चार पॉइंट सोलह कर लेना है ना, अन्य या अदर्स आप बात करो तो ये हो जाएगा तीन पॉइंट कितना है, तीन पॉइंट अट्ठावन परसेंट। जी बिल्कुल सही। तो हमने क्या देखा है बेटे, जो हमारा एक लाख नवासी हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का बजट है, उसमें से उस वो सारा पैसा आएगा कहाँ से और कहाँ कहाँ हम उसको लगाएंगे, ठीक है। अब अलग-अलग स्वास्थ्य पे कितना पैसा लगेगा, एजुकेशन पे कितना लगेगा, ये ज़रूर पूछ सकता है, लेकिन मैंने नंबर्स नहीं कराए हैं, मैंने आपको टोटल बजट में इन्वेस्टमेंट की परसेंटेज बता दी है। तो ये अगर आप सिर्फ देखो, आपको याद क्या रखना है, आपको यही तो याद रखना है। एक चीज़ याद करी वो दूसरी चीज़ अपने आप याद हो गई है, उसके लिए आपको मतलब याद नहीं हुई है तो मार्क आप कर दोगे, ज़्यादा मुश्किल कहानी नहीं बचती है। मैं आपको बता देता हूँ पढ़ के, कृषि के लिए 6120 करोड़ रुपए, पर्यावरण के लिए छह सौ चौवन करोड़ रुपए। कोई वीडियो के साथ साथ पॉज करके पॉज करके नोट भी कर सकता है चाहे तो। सहकारिता यानी कोऑपरेटिव्स, सहकारिता की मैं बात करूं एक हज़ार चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए, एजुकेशन में इक्कीस हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ रुपए, टेक्निकल एंड स्किल डेवलपमेंट में एक हज़ार तीन सौ उनचास करोड़ रुपए, मेडिकल के लिए दस हज़ार चार सौ अड़तीस, होम डिपार्टमेंट है ना, गृह मंत्रालय ने आठ हज़ार चार सौ सतानवे करोड़ का बजट लिया है। एनर्जी चाहे वो रिन्यूएबल हो चाहे कैसी भी हो उसके लिए सात हज़ार बासठ करोड़ रुपए। सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट के लिए तेरह हज़ार आठ सौ उनासी रुपये, एट सेवन नाइन, और पंचायतों के लिए सात हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ रुपए। ये जो है पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग जो है। अच्छा, पेंशन के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए बेटे बहुत बड़ी बात है। ट्रांसपोर्ट के लिए तीन हजार नौ सौ तिरानवे करोड़ रुपए, ठीक है। आपसे पूछेगा कि इस बजट में, इस बजट में आ, कितने बोटेनिकल गार्डन्स स्थापित करने की बात कही गई है, ठीक है, इस फाइनेंशियल ईयर के दौरान। याद रखना बेटे, छह बोटेनिकल गार्डन, छह बोटेनिकल गार्डन स्थापित होने हैं। इनके लिए अभी जगह फाइनलाइज नहीं करी गई है, मतलब नहीं कहा गया कि किस किस जगह करेंगे। हाँ, ये जरूर कहा गया है कि इस फाइनेंशियल ईयर में से जो हमने बजट रखा है कृषि के लिए, उसमें से हम क्या करेंगे, छह बोटेनिकल गार्डन की स्थापना करेंगे।
तीन इंपॉर्टेंट, अब मैं लिख रहा हूं, रेड पेन से लिख रहा हूं बेटे, तीन उत्कृष्टता केंद्र, इंग्लिश वाले इसको लिख लेंगे एक्सीलेंस सेंटर। तीन उत्कृष्ट उत्कृष्टता केंद्र ये आपको बता दिए गए हैं कि कहां कहां सेटअप होंगे बेटे। कटाई उपरांत प्रबंधन के लिए, कटाई उपरांत कृषि की बात कर रहे थे तो कटाई उपरांत प्रबंधन के लिए कहां पे? पंचकुला में उत्कृष्टता केंद्र सेटअप किया जाएगा, करा नहीं है, किया जाएगा, ठीक है, पहली कहानी। दूसरा, स्वच्छ रोपण केंद्र, स्वच्छ रोपण केंद्र ये कहां लगाया जाएगा? हांसी में लगाया जाएगा बेटे, एक्सीलेंस सेंटर है ना। तीसरा, कैथल डिस्ट्रिक्ट के बाद आ, आ, हिस्से भी कुछ आया है, गुलाची का सुना है, तो vertical farming centre, vertical farming centre कहां सेटअप करा जाएगा? चीका में। तीनों इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही बता रहा हूं, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। पशुपालन की मैं बात करूं तो ये भी देखो इंपॉर्टेंट लाइन है, स्टार कर रहा हूं। आठ राजकीय पशु अस्पताल होगा क्या ये तो नहीं पता, पर बजट में ये घोषणा कर दी गई है कि इस बार आठ राजकीय पशु अस्पताल और अठारह राजकीय पशु औषधालय की स्थापना करी जाएगी। ठीक है, अठारह राजकीय पशु औषधालय और आठ राजकीय पशु अस्पताल। ओके है। मिशन साठ हजार है एक लिया गया है इस बार, मिशन साठ हजार। ये क्या है आपको बता देता हूं कि साठ हजार युवाओं को कौशल स्किल की ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो आत्मनिर्भर बन सके। बहुत खतरनाक शब्द है ये, आत्मनिर्भर, है ना। हिस एजुकेशन की मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट इस पूरे बजट में मुझे जो लगा है, हिसार में, हिसार में सिविल, ये अलग चीजें हैं, ठीक है, सिविल एविएशन कॉलेज की स्थापना, ये घोषणा करी गई है। आपको बता दूं कि भारत में पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा महिला पायलट है। पूरे विश्व में अगर बात करें सबसे ज़्यादा महिला पायलट कहाँ पे है, तो भारत में है। ये बहुत गर्व की बात है, है ना। और 400 नई खेल डिपार्टमेंट की मैं बात करूँ जो इंपॉर्टेंट है, 400 नई खेल नर्सरियां लगाई जाएंगी। बेटे मैं ग्राउंड स्तर पे जुड़ा हुआ हूँ, खिलाड़ियों से काफ़ी स्टेडियम वगैरह आना जाना होता रहता है, तो मैं कह रहा हूँ कि ये खेल नर्सरियों का बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला है छोटे छोटे बच्चों को, बहुत छोटे छोटे बच्चों को सरकार डाइट के पैसे देती है और कोच प्रोवाइड कराती है। बहुत इंपॉर्टेंट है खेल नर्सरी, याद रखना, ठीक है। और दूसरा अगर पूछ लिया जाए, इस बजट में कहा गया है कि रेसलिंग यानी कुश्ती, हिंदी में लिख देता हूं, कुश्ती व बॉक्सिंग के लिए उत्कृष्ट सेवाएं दी जाएंगी, उत्कृष्ट प्रांगण बनाया जाएगा। कहां कहां पे? Panipat व सोनीपत में। ये इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं बेटे बजट में। इसके अलावा ये नहीं पता बेटे कहां से क्या चीज पूछ ली जाए, पर मेरा मानना है कि इतना आप कवर करके जा रहे हैं तो पेपर में दी गई चीज़ों को आप इजीली, एक जो मैंने वर्बली बोले थे डाटा वो भी आप एक बार लिख लेना, और मेरे ख्याल से पेपर में दी गई सारी चीज़ों को आप अच्छे से कवर कर पाओगे, मेरा इतना मानना है, है ना। चलो बाकी बजट इतना लंबा है, बजट वाली पीडीएफ खोल के देख लेना, समझ में आ जाएगा। बजट वाले सेक्शन से मैं कहूँगा कि सिर्फ इतना याद करना सफिशिएंट रहेगा, बाकी किस्मत का नहीं पता भाई। चलो मेरी विशेष और मेरी अच्छी भावनाएं आप सभी के साथ हैं, और फिर से नई क्लास में मिलेंगे। आज की कक्षा में जुड़ने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। आप सभी खुश रहो, हंसते रहो, स्वस्थ रहो और मस्त रहो। और उम्मीद है कि इस कोर्स में मज़ा आ रहा होगा, है ना। ये तो लग रहा होगा कि पैसा वसूल है, है ना। तो आगे भी ऐसे ही अच्छा खासा डाटा आप सभी को प्रोवाइड करता रहूँगा, अपडेट करता रहूँगा। बस आप सभी ऐसे ही साथ बनाए रखिएगा। आप सभी का साथ ही मुझे अगली क्लास उसी एनर्जी से लेने में प्रेरित करता है। देखो अभी दस घंटे की क्लास लेके आया हूँ, है? उसके बाद भी यहाँ पे क्लास आप सभी लोगों के लिए दस तो नहीं, साढ़े आठ घंटे की क्लास लेके आया हूँ, फिर भी यहाँ पे आपके लिए उसी एनर्जी से मेरे ख्याल से क्लास ले पा रहा हूँ। कारण सिर्फ आप लोगों का ये प्यार है, तो इसे ऐसे ही बनाए रखिएगा।
आप सभी लोगों का कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत बारंबार धन्यवाद। आप सभी खुश रहो, हंसते रहो, स्वस्थ रहो और मस्त रहो। Stay blessed. Thank you so much.